कोई एजुकेशन तमिलनाडु में हुआ है, स्टेट बोर्ड के अंडर हुआ है, तो अगर वो he has learned और she has learned the first foundational years in Tamil और वो हिंदी नहीं बोल सकता, तो क्या वो स्किल का जो कार्ड उसको मिलेगा, क्या वो अ, उत्तर प्रदेश में या हरियाणा में उसको नौकरी मिल जाएगी?
देखिए, मैं आपको एक, जहाँ हम लोग बैठे हैं ना आपके ऑफिस में, स्मिता जी, शायद इसके पास ये जो हमारे कॉमनवेल्थ के समय में स्टेडियम सब इसके आसपास है।
हम्म। हम्म। हाँ।
यहाँ एक आपकी ऑफिस के सामने एक आर्क है, अरे मोती बाग के पीछे लीला एक आर्क है।
हम्म। हाँ।
आर्क बनाने वाला उस समय में एक याद करो, पिछले दस बारह साल पहले एक एक्सीडेंट हुआ उस आर्क को बनते हुए, उस ब्रिज को, फुट ओवर ब्रिज बनना बन, अचानक मेरे गांव के लड़का उसमें से पीड़ित हो गया।
हम्म। हम्म। हाँ।
मेरे को गांव से फोन आया, मेरे गांव से, नेटिव गांव से।
उड़ीसा गांव से, हाँ। हम्म। हम्म।
तो वहाँ मैंने खबर लिया, यार ये ऐसे हमारा लड़का यहाँ कैसे आया।
हम्म।
वो लड़का उसकी सुपरवाइजर कैटेगरी में था, वो बड़ा चोट आई उसकी, ट्रॉमा सेंटर में रख के उसको चिकित्सा किया गया।
हम्म।
तो उसमें ना उसको उड़िया छोड़ के हिंदी तो छोड़ दूर का बात है, ना इंग्लिश आता है ना हिंदी आता है, लेकिन वो उस कंपनी की बहुत इम्पोर्टेंट वर्कफोर्स था।
हम्म। हम्म।
कंपनी ने माल, कंपनी का मालिक ने उसकी पूरा चिंता किया।
हम्म।
अभी कोरोना में उड़ीसा की एक लड़कियों की टोली तमिलनाडु की तिरुपुर में काम कर रही थी और सब पिछड़े ग्रामीण इस प्रकार की पृष्ठभूमि की लड़की थे, काम कर रहे थे तमिलनाडु में।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखो, भाषा कभी रेस्ट्रिक्शन नहीं बनी है, ना आने वाले दिनों में बनेगा।
हम्म।
आप धीरे धीरे आप किसी भी प्रदेश में जाओ, आप तीन दिन रहोगे, आप तीस शब्द अपने आप में समझ जाओगे, क्योंकि भारत की भाषाओं की बहुत इंटरकनेक्टिविटी भावात्मक और उसकी जो फोनेटिक्स दोनों में है।
हम्म। हम्म।
इसलिए मैं सबको रेस्ट्रिक्शन नहीं मानता हूँ, उसको मैं कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर मानता हूँ।
हम्म।
सभी भारतीय भाषा है, सभी भारतीय भाषा में अंतर्निहित संपर्क है, सभी की भावार्थ एक जैसे है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहीं हम उसको पानी बोलते हैं, कहीं उसको हम नीर बोलते हैं, कहीं उसको हम पानी बोलते हैं, कहीं उसको जल बोलते हैं, लेकिन समझ तो आ ही जाती है।
हम्म। जल, हाँ। जी।
ये सब रेस्ट्रिक्टिव चीज़ नहीं है हमें।
हाँ।
लेकिन आपने जो मूल विषय उठाया कि भाई इसको आप इतने बड़े देश में इसको पहुंचाओगे कैसे, उसको एक रेस्पेक्टेबल लिविंग और अर्निंग की व्यवस्था कैसे करोगे।
हम्म। हम्म।
इसीलिए हमारी सरकार ने प्रायोरिटी दिया है वेल्थ क्रिएशन में।
हम्म।
कभी एजेंडा में होती थी जॉब क्रिएशन होनी चाहिए।
हम्म।
जॉब क्रिएट कब होगा? जब वेल्थ क्रिएट होगा।
आज देश में एक लाख स्टार्टअप की एक नेटवर्क बनी है।
वेल्थ क्रिएशन को हमेशा नेगेटिवली देखा जाता था हमारे कंट्री में। हम वो सोशलिस्टिक माइंडसेट में थे फॉर सो मेनी इयर्स कि पैसे के बारे में एक बात नहीं करना, और जो पैसे बनाता है उसको वल्गैरिटी से देखा जाता था, that wealth creation is something to be looked down upon, but वो चेंज हो गया।
देखिए, देखो, ये तो सभ्यता के शुरू से ही अगर हम उसको अनुदान करें, सृष्टि कहे, धनिक वर्ग कहे, ये कभी तो निंदा के विषय था नहीं ना, उसकी भी वैल्यूज था।
हाँ। हम्म। हम्म।
वो समाज के जितने सारे, भारत में जितने सारे प्री कॉलोनी एरा में जितने सारे बड़े चीज बना है, बनाया कौन?
हम्म। हम्म। हम्म।
तालाबों को देखो, चोल्ट्रीज को देखो, धर्मशालाओं को देखो, मंदिरों को देखो, मंदिरों से जुड़ी हुई फूड सिक्योरिटी के प्रोग्राम को देखो, समाज की संपन्नों ने तो बनाए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर मैं उड़ीसा से आता हूँ, मैं उड़ीसा में तीन बड़े मंदिरों को देखता हूँ, जगन्नाथ जी का पुरी, कोणार्क का सूर्य भगवान का मंदिर और शिव जी का मंदिर भुवनेश्वर में लिंगराज।
हम्म।
ये हजारों साल पुराने मंदिर।
हम्म।
वहाँ तो कोई उस समय में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बजट एलोकेशन नहीं हुई होगी, या उड़ीसा में कोई सरकार ऐसा नहीं होगा कि उनकी बजट से दिए होंगे।
या राज हम्म।
समाज में संपन्नता था, समाज ने बनाया होगा, नहीं तो उन्होंने जो टैक्स दिया उसी में से उनकी व्यवस्था बनाई होगी।
हम्म। हम्म।
पूरा दक्षिण की चीज़ों को देखो, देश की वाटर बॉडी को देखो। मध्य प्रदेश की, अभी मैं आईआईटी इंदौर में था, आईआईटी इंदौर ने एक स्टडी निकाला है जो मध्य प्रदेश की, आज के मध्य प्रदेश की जितने वाटर बॉडीज है उसकी इतिहास उन्होंने लिखा, स्टडी किया, साइंटिफिक स्टडी किया। हजारों सालों में मध्य प्रदेश की जो रेन वाटर रेशियो है, बारिश में जितना पानी होता है उसके कैलकुलेशन कई सालों से है, उसकी टोटल वॉल्यूम और मध्य प्रदेश की वाटर बॉडी की कैरिंग कैपेसिटी दोनों लगभग एक है।
हम्म। हम्म।
तो उसको कौन बनाया था?
हम्म।
उस समय उन दिनों में इतने सारे विश्वविद्यालय बने थे।
हम्म।
इसलिए वेल्थ क्रिएशन को यहाँ एक भ्रम में, जो भारत की आत्मा को नहीं पहचानने वाले लोग, उसको आपने जैसे सारे शब्दावली कहा, जिसके पास थोड़ा संपन्नता आई उसको हमने नीचा देखा।
हम्म। हम्म।
प्रधानमंत्री जी देश के पहला नेता होंगे जिन्होंने लाल किले के मंच में कहा कि I need wealth creator in my society.
हम्म।
मैं उनको प्रोत्साहन करना चाहता हूँ, मैं उनको मदद करना चाहता हूँ, मैं उनकी कामों में बाधा नहीं बनना चाहता हूँ।
हम्म। हम्म।
लेट दे डू. इसीलिए तो उन्होंने कहा मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस।